Hello friends, तो मैं आपको आज इस वीडियो में ये वाला इयरींग बना, केसे बनता है, वो सिखाने वाली हुँ, तो भी हम स्थार्ट करते हैं ये वाला इयरींग बनाना तो ये वीडियो स्टार्ट करने से फेले मैं आपको बता दू कि डिक्स्रिक्षन बॉक्स में मैंने एप्लिकेशन का लिंक, मेरा नमबर और वाट्स ओप ग्रूप का लिंक भी मैंने दिया हुआ है, तीनों जगा पे आप मुझसे जोइंट हो जाए, एप्लिकेशन के अंदर आपको software कैसे install करना है, उसका उसमे फ्री वीडियो मिल जाएगा, और मुझसे अगर online आपको सिखना है, तो online classes के बारे में भी आपको वहाँ पे information मिल जाएगा, WhatsApp Group का link जो है, उसमें आप joint हो जाए, आपका अगर कुछ भी problem है ना, उस group में आप message करना, वहाँ पे आपको all over India के बहुत सारी designer जो है, वहाँ पे तो आपका जो भी problem होगा ना, वहाँ पे आपका solution हो जाएगा, अगर वहाँ से भी आपको solution नहीं मिला, तो आप मुझे personal, मै इसले तो हम इसका image background में set करेंगे, picture frame में जाना ही image set करने के लिए, image पर click किया, open, f4 और shift के साथे से straight हमने एक box ले लिया है अब हम यह image जितना रखना है उतना रखेंगे, बाकी का हम trim कर देंगे, अभी तो हमें क्या करना है, यह top का एक पाट ही रखना है, तो मैं इतना trim कर लेती हूँ, select किया, यह हो गया हमारा image extra था, वो trim, फिजे background में set करना है, इससे पहले हमें इसे 12.8 mm में set भी करना है, तो पहले transform में जाना है, इमें select करके, scale to d का option, यहाँ से straight क्लिक कर लिया मैंने, और 12.8 लिक के enter, और image के, मैं इस में count नहीं draw करूँगी, क्योंकि यह वाला जो collect है, वो exit center में है, तो मैं उसको सिधा move कर लूँगी, वहाँ से, तो यह से center में click किया, mode option लेकर, और F4, तो आगया हमारा image अभी center में, इसे हम यहाँ पे gray color देके, lock कर देंगे, फिर मैं इसे अपने folder में एक बार से भी कर लूँगी, अभी, अब हमें इसमें measure में जाके diamond का measure ले लेना है, तो यह diamond 1.7 का है, तो अब पहले, image height करके 1.7 का cluster बना लूँगी, तो gems में जाना है, gem loader पे click किया, round diamond में 1.7 का diamond ले लिया, भी मैंने, plastic shading, cylinder में जाना है, हमें solid में F4, 1.9 enter, minus 1 enter, diamond को select किया, यहाँ से 0.9, element 1 उपर ले लिया, F6, chain cutter का option लिया हमने, load depth से इसका height हम नीचे ले लेंगे, enter, cylinder पे click करना है, difference, chain cutter पे click enter, दोनों को select करके utility में जाके group कर दिया, अभी हमने, अभी से हमें copy करना है, control C, control V से हमने copy किया, यहाँ से straight इतना उपर ले लिया है हमने, select रखा है अभी, transform में जाके और यह पाला F4, चेलिक के enter, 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 अब हमें इसका प्रॉंग सेट करने ना है, तो solid में जाके cylinder F4, 0.5 enter, minus 2 enter, प्रॉंग को diamond के level तक लिया और वहां से 0.3 उपर ले लिया, move face से इसका height, call it के level तक, फिर filter दे देना है इसे, set all पे क्लिक करना है, 0.15 लिक के enter, enter, प्रॉंग को select किया, copy करना है, control C, control V से, तिनों के बीच exact set किया, और इसे यहाँ उपर की तरफ इतना in session रखके set कर दिया, इसे select करके transform में जाके अरे पॉलर दे देना है उमें, फिर अंदर वाला prongs select करके उसे भी अरे पॉलर, f4, 6 लिक के enter, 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 अब अंदर वाला collect और सभी prongs को एक साथ select करना है, उमें group कर देना है, right view में से उसे 0.7 उपर ले लेना है, फिर move face से, उपर वाले collect का height है उसे, नीचे वाले collect के level तक, के तो हमारा इस center वाला cluster है वह भी बन के ready हो गया है, अब हम बाहर वाले diamonds का major भी ले लेंगे, तो online dimension में जाके, यह diamonds भी 1.7 की है, तो हम क्या करेंगे, यह वाला जो है उसे select किया, Ctrl C, Ctrl V, यहां तक move किया, और यह जो single वाला प्रोंग है उसे हम center में से copy देंगे, तो wallet का center लेना है हमें, mirror का option लिया, wallet के center में से, click किया, यहां पे, और यहसे करके mirror, फिर दोनों को group कर देना है अभी हमें यहां पे, यह हो गया है यहां पे set, और यह copy करना है Ctrl C, Ctrl V, और इसे rotate करके यहां पे set किया, और यहां से थोड़ा अंदर, तो आप image में देख सकते हैं कि यह जो बाहर वाला यह दूसरी line है, वो straight है, और यह जो बाहर वाला है, इसे rotate किया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, इसे फ्रंट में से यहां से minus 0.7 नीचे लेना है, इन दोनों के बीच का stepping है, 0.7 साद हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, minus 0, 5 नीचे लेंगे उसे, और यह वाला minus 1, और यहां से यह से rotate करना है, तो हम क्या करेंगे, इसे rotate कर लेंगे अभी यहां पर ही, अब इसमें pipe से support दिया हुआ है, तो हमें क्या करना है, यह वाला जो cluster है न, उसका height बाहर वाले collect के level तक लाना है, तो हम क्या करेंगे पहले इसे तो पूरा का पूरा भी group कर लेते हैं यहां से, और front में से move face का option लेंगे हम, इसके level तक ले लिया है हमने, अब इसका height बढ़ गया है, तो हम क्या करेंगे, इसे नीचे से थोड़ा खाली कर देंगे, तो solid में cylinder का option लिया, यहां तक हमने cylinder लिया है, और right में ऐसे height दे दिया है, फ्रंट में से इसको यहां से minus one नीचे लेना है और बाकी का cut कर देना है, आप देख सकते हैं कि extra metal जो था वो cut हो गया है अब हमें नीचे का जो यह वाला metal है, वो बनाना है, तो हमें क्या करना है, टॉप में एक circle लेना है, यहां तक यह अभी height कर दिया, इस अंदर की तरफ 0.7 का offset देना है हमें और solid में जाके cylinder से, extrude cow state से उसे, minus 0.7, height देना है, बोच साइड नो रखना है, minus 0.7, अब यह वाला जो पाठ है वो नीचे वाले कॉलेट से, दोए में नीचे है, तो हमें minus 2 लिखना है यहां पे, हम minus 1.5 लिखेंगे तो हमें यहां लिखना है, minus 1.5, अब हो गया है यह वाला set, अब हमें यहां से एक pipe draw करना है, बाहर वाला, तो कव में जाना है, आर्क डिरेक्शन लेना है हमें, पहले हम फ्रंट वाले, वाले view में इसे करेंगे इसको, तो यहां पे यहां, यहां से यहां तक मैंने क्लिक किया, और इसे shape दे दिया, तो इसे select करके, solid में जाके, pipe का option, diameter की जग radius, 0.7 लिखके, enter, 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 तो आप देख सकती कि अभी यह वाला pipe top में इसे दिख रहा है, तो हमें क्या करना है, यह वाला जो point है, इसे select करके थोड़ा अंदर की तरफ, अब हमें इसे pipe देना है, तो pipe option लेना है, 0.7 लेना है, तो image में हम count कर लेंगे, कि यह कितना है, तो 6 है, तो इसे select किया, transform में गए, अरे polar का option लिया, F4, 6 लिखके, enter, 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 फिर इन 6 को एक साथ group कर देंगे हम यहाँ पे, फिर यह वाला जो pipe है, उसका हम cylinder बनाएंगे, तो में फ्रंट में से इसको गाउड्रो बनना है, फिर इसको pipe देना है, थोड़ा नीचे लेंगे अंपूंती, तो इसमें बाहर वाले point में है, इन दोनों में, तो हमने क्या किया, अंदर वाले में दे दिया है भी, अब हम इसमें pipe set करेंगे, तो काउ में जाना है, आर्थ दिरेक्शन लिया, पहले तो हम right view में से यहां से यहां ऐसे क्लिक करेंगे, यह इसे count row कर लिया हमने, और solid में जाके pipe का option, हम point seven का pipe रखते है, इसको भी अभी group कर दिया, front में से, अब इसका pipe हमें set करना है, तो काउ में जाना है, आर्थ दिरेक्शन और इस, आर्थ दिरेक्शन लेना है, तो यहां से, यहां पर इसे set कर दिया, select किया, solid में जाके pipe, तो इसे भी इसके साथ group, फिरी श्यार्य पॉलर देंगे अभी हम, छेलिक एंटर, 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 फिरेन ग्रूप करिया हमने, अब यह सारे collect एक साथ group करेंगे हम, और यह वाला pipe, एक साथ group, इसमें पहले हम collect को और एप और देंगे, तो सिलेक किया, सेंटर लेक के, इन सब को भी group कर दिया, यह वाला pipe सिलेक किया, परे पॉलर, एक सब 4, 6 लिक के एंटर, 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 इन सब को भी select करके group, तो यह दोनो pipe और नीचे का metal दोनो group कर देंगे हम, हाइड में से यह वाला cluster यहां लाना है, हमें, cluster और यह वाले collect को हम रखेंगे, बाकी सब hide, तो यह वाले collect के साथ उपर से पट्टी वाले support भी है, हम तो क्या करेंगे, पट्टी वाले support भी बना लेना है हमको, तो हम पहले single line लेंगे इसे center में से, उसको both side offset देना है हमें, 0.35 लोफ्ट दे देना है और उसे surface offset से height देना है 0.7 का, तो यह यहां तक अभी set होगा, तो यह वाला जो हे वह straight है, तो अभी में इसमे fillet edge दे देना है, तो solid में जाना है, fillet edge का option लिया, चारो corner space से, फ्लिक करके, point 15 का fillet edge दे देना है हमें, तो यह वाला हो क्या है, अभी से select करके, फिर से अरे polar, छे लिक के enter, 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 इन सफी supports का अभी group, इन दोनों का भी hide किया, और यह वाले college को यहां लाना है हमें, पाउ में जाना है single line, यहां से यहां तक क्लिक किया, offset देना है इसको, 0.35 का watch side, बीच वाला cause हो है वो delete, select किया, इन दोनों को loft दिया, select करके इसको offset surface दे देना है, 0.7 का height, अभी से select किया, नीचे वाला जो collect है उसके level तक ले लेना है, transform में जाके solid point on किया, यह वाले side के solid point on करके, इसके नीचे के तन level तक ले लिया, यह हो क्या है अभी, अभी इसकी चारो corner पे हमें filleted देना है, तो solid में जाके filleted का option लिया, चारो और filleted दे दिया, अभी उसे हम array color दे देंगे तो select किया, transform में जाके array color, एफ पॉर, छेले, can't enter, enter, इस अभी supports को group करना है अभी, यह जो चाली है उसको हमें अलग रखना है, तो हम उसे अलग color देंगे अभी, और उपर वाला जो सब कुछ है वो एक साथ group, तो आप देख सकते है कि हमारा, इस वीडियो में हमारे साथ चुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया,